वेल्कम डो मेंजरो गाइज आज मैं आपको S EWS AirBuds की Unboxing दिखाने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही जादा affordable है बहुत ही जादा शांदार है और बहुत ही जादा value for money है चलिए इसको Unbox करते है तो गाइज यह OPPO EncoBuds 2 है जो कि मैंने Flipkart से Purchase किया और यह मुझे बस 1600 में पढ़ा इसकी packaging काफी अच्छी है यह रहे हमारे TWS तो गाइज यह OPPO EncoBuds 2 तो गाइज यह Type-C केबल को support करते है यह user manual और यह कुछ air tips इसके साथ आते है इसके साथ Type-C केबल नहीं आती बात करते हैं इसके specs की तो यह Bluetooth 5.2 के साथ आता है इसका जो driver size है वो 10 mm है और इसके साथ latency mode भी आता है जो gaming के वागत काफी ज़्यादा help वो रहता है तो गाइज बात करते हैं इसके pricing की यह तो actually 1800 का आता है in hand feel की तो in hand feel काफी अच्छा है गाइज अगर मैं बात करें इसके weight की तो इसका weight with case 39 grams आता है और without case इसका 4 grams एक बट्स का आता है guys जब यह कानों में लगाते हैं तो काफी lightweight feel होता है इसका ज़्यादा weight नहीं feel होता है हमें कानों में guys अगर मैं इसके design की बात करता हूँ तो यह pebble design के साथ आता है जो मुझे personally पसंद नहीं है क्योंकि यह काफी slippery लग रहा है और यह easily हाथ से गिर सकता है guys इसमें mad finish आता है जिससे थोड़ा बहुत less slippery बनता है इसके काफी अच्छे है guys यह IPX4 के साथ आता है जो के हलके से splashes ले सकता है अगर बात करें fit के तो यह कान में अच्छे से fit होता है यह आया OPPO ENCO BUDS 2 कर देते इसको pair यह हो गया इसका pairing complete guys यह Hey Melody app को support करता है इसको हम connect कर देंगे इस Hey Melody app के साथ यह हमारा earbuds हो गया connect guys अगर हम बात करें इसके touch features की तो अगर हम single tap करते तो यह play pause हो जाता है और अगर हम double tap करते तो यह next track पे आ जाता है और अगर हम triple tap करते तो यह previous track पे आ जाता है guys अगर हम left earbud को tap and hold करके रखते है तो इसका volume down हो जाता है और अगर हम right earbud को tap and hold करके रखते है तो इसका volume up हो जाता है guys अगर हम बात करते हैं इसके audio quality की तो बात करते हैं इसके bass की first of all तो bass according to the price इसका काफी अच्छा है bass में कोई शिकायत नहीं आएगी bass बढ़िया है according to the price point mids भी काफी अच्छे है अगर हम कोई movie देखते हैं तो vocals काफी बढ़िया से सुनाई देते हैं अगर हम बात करते हैं treble की तो treble थोड़ा बहुत boosted है वो आपको थोड़ा बहुत हलका सा boosted लगेगा बाकी voice quality overall voice quality की बात करते हैं तो वो काफी बढ़िया है value for money है guys बात करते हैं मेरे final verdict की तो मुझे लगता है 1600 के price point पे ये काफी अच्छी sound produce करता है इसका जो bass है वो भी काफी अच्छा है decent है price के हिसाब से और जो mids है जो vocals है वो भी अच्छे से सुनाई देते है मुझे लगता है अगर आपका budget 1600 से 1800 तक है तो ये काफी अच्छी डी रहेगी आपके लिए you can go for it thank you for watching this video अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को like करें share करें और channel को subscribe करें